नमस्कार, मैं हूं अमिता पंकज, आप देख रहे हैं Rajsatta Express. Rajsatta Express के पॉलिटिकल मैटर में आज बात करने जा रहे हैं विधानसभा इलेक्शन के बारे में। जैसे जैसे तारीख पास आती जा रही है वैसे ही राजनीतिक दलों के एक दूसरे पर जो है वो तीखे प्रहार जो है बढ़ते जा रहे हैं। कभी कांग्रेस बीजेपी के ऊपर जो है वो आरोप लगाती है, उसके ऊपर तीखा हमला करती है, कभी बीजेपी जो है वो कांग्रेस के ऊपर जो है वो तीखा हमला करती है और इन तीखे हमलों के साथ में जो है विधानसभा इलेक्शन पास आता जा रहा है। अब कांग्रेस की सोच जो है वो दलित विरोधी रही है और एस सी एस टी को जो है वो आगे नहीं बढ़ने दिया गया। maharashtra में पीएम मोदी का जो है वो कांग्रेस पे बड़ा हमला है और इन सारी चीजों के साथ में जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं उन्होंने कांग्रेस के ऊपर जो है कई आरोप लगाए और बहुत सारी चीजों के बारे में उन्होंने कहा। उन्होंने ये साफ तौर पर कहा कि एस सी एस टी को आगे बढ़ने में कांग्रेस ने जो है पूरी तरह से रोका है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पीएम विश्वकर्मा योजना की पहली वर्षगांठ के अवसर पर अमरावती में आयोजित एक कार्यक्रम में कांग्रेस पर जोरदार हमला बोला। उन्होंने कांग्रेस को भ्रष्टाचार की प्रतीक बताते हुए कहा कि पार्टी देश की तरक्की में बनी हुई है। और मोदी ने कहा कांग्रेस के लोगों को जो है गणपति पूजा से भी नफरत है। जब मैं गणेश पूजा में जाता हूं तो उन्हें तकलीफ होती है। ये सारे इशारे सी जे एम के घर में जब वो गणेश पूजा के लिए गए थे तब वो विवाद उठा था कि चीफ जस्टिस के घर में जो है प्रधानमंत्री पूजा के लिए गए तो ये जो है वो नहीं होना चाहिए था और इस तरह के कार्यक्रमों में जो है चीफ जस्टिस और प्रधानमंत्री को एक दूसरे से नहीं मिलना चाहिए। ये सारी चीजों के जो है आरोप लगाए गए थे, जिसके बाद में जो अब प्रधानमंत्री ने जो ये सारी चीजों को जो है याद करते हुए उन सारी चीजों के ऊपर हमला बोला है। और इसके साथ ही उन्होंने राहुल गांधी पर भी जो है बिना नाम लिए हमला बोला। उन्होंने कहा कि लोग जो है वो विदेशों में जाकर भारत का अपमान करते हैं, भारत के बारे में जो है वो उल्टी सीधी बातें करते हैं और उन्हें ये समझ में नहीं आता कि भारत की जो वो कहते हैं पहचान है और भारत की जो नीतियां हैं वो किस तरह से जो है विश्व के अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो है वो लोगों की जो है वो प्रशंसा पा रही हैं। अब ऐसे में विदेश में जाकर भारत की बुराई करना, भारत को नीचा दिखाना जो है वो बहुत शर्म की बात है। और विश्वकर्मा समाज की समृद्धि के लिए जो है उठाए गए कदम, प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि पिछली सरकारों की नीतियों ने जो है नीतियों के चलते दलित और पिछड़ों को आगे बढ़ने का मौका नहीं मिला। और उन्होंने ये भी बताया कि पिछले सत्तर सालों में किसी भी सरकार ने ग्रामीण उद्योगों और पारंपरिक हुनर को जो है बढ़ाने का का प्रयास नहीं किया है। और मोदी ने उल्लेख किया कि पिछले एक साल में आठ लाख से अधिक कारीगरों को जो है प्रशिक्षण दिया गया है, जिसमें maharashtra में साठ हजार से ज्यादा जो है वो लोग शामिल है। और Modi made of made in India के लिए जो है जिस सारी चीजों के लिए प्रयास लगातार करते रहे कि जितने भी छोटे छोटे लघु कुटीर उद्योग है या भारत के जो हुनर है या गांवों में जो हुनर लोगों के बीच में होता है उसको जो है वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो है वो फैलाया जाए और लोगों को इन सारी चीज़ों का फायदा मिले। तो ये सारी चीज़ों के लिए जो है मोदी सरकार लगातार मेड इन इंडिया के जरिए जो है वो उन सारी चीज़ों को जो है आगे बढ़ाने का जो है वो प्रयास कर रही है। वोकल फॉर लोकल के लिए जो है वो बड़ा प्लेटफॉर्म भी मुहैया करा रही है। तो ऐसे में प्रधानमंत्री जो है इन सारी चीज़ों के लिए जो है वो उन्होंने बात कही और पीएम मित्र पार्क का भी जो है वो शुभारंभ किया गया। इस कार्यक्रम में पीएम मित्र पार्क की जो है वो आधारशिला भी रखी गई। मोदी ने कहा कि पार्क भारत की टेक्सटाइल इंडस्ट्री को वैश्विक स्तर पर प्रतिस्पर्धा बनाने के लिए जो महत्वपूर्ण कदम है और उन्होंने देश के लक्ष्य को जो है स्पष्ट करते हुए कहा कि हम भारत की टेक्सटाइल सेक्टर को जो है वो हजारों वर्षों के गौरव को जो है वो पुनर्स्थापित करने के लिए जो है प्रयास करने जा रहे हैं। टेक्सटाइल जो है एक बड़ा सफल जो है वो कारोबार माना जाता था और इसे जो है हम आगे जो है वो बढ़ाने के लिए जा रहे हैं और इसके लिए हमने प्रयास जो है अपना स्टार्ट कर दिया है। इसके साथ ही उन्होंने लाभार्थियों को जो है ऋण के चेक भी जो है वो वितरण किए। पीएम मोदी ने जो है पीएम विश्वकर्मा योजना के तहत छिहत्तर हजार लाभार्थियों को ऋण स्वीकृत करने की जो है वो घोषणा की। उन्होंने अपने हाथों से ये उपस्थित लाभार्थियों को चेक प्रदान किया जो विभिन्न राज्यों से आए थे और अलग अलग कारोबारों में लगे हुए हैं। और पीएम मोदी का कहना है कि आप जो है मेड इन इंडिया के जरिए आप छोटे छोटे जो है लघु कुटीर उद्योग हैं उनको आगे बढ़ाने का काम करिए। आप बजे सरकारी नौकरी की जगह आप रोजगार जो है वो पैदा कीजिए और लोगों को रोजगार के अवसर आप प्रदान कर सकते हैं। आप इन सारी चीजों के साथ में जो है वो आगे जा सकते हैं। तो ये सारी चीजें जो है कुछ प्रधानमंत्री की योजना है जिस पर प्रधानमंत्री जो है पूरी शिद्दत से जो है वो काम करने में लगे हुए हैं। और क्या है पीएम विश्वकर्मा योजना, इसके बारे में जो है हम आपको बताएं। पीएम विश्वकर्मा योजना की शुरुआत सत्रह सितंबर दो हज़ार तेईस को हुई थी और इस योजना के तहत देश में एक सौ चालीस से अधिक जातियों के कारोबारियों को जो है लाभ प्रदान किया जाता है। इसमें सत्रह से ज्यादा शिल्पकार और परंपरागत कारीगर शामिल हैं और ये योजना जो है इस योजना के अंतर्गत लाभार्थियों को कम ब्याज पर तीन लाख तक का जो है वो लोन दिया जाता है, जिससे वो अपने व्यवसाय को जो है वो आगे बढ़ा सकते हैं। मोदी के इस कार्यक्रम में न केवल कांग्रेस पर कटाक्ष किया बल्कि विश्वकर्मा समाज के विकास के प्रति सरकार की प्रतिबद्धता को भी जो है वो दर्शाया। और पीएम मोदी ने आश्वासन दिया कि उनकी सरकार देश के सभी वर्गों का विकास चाहती है और इस विकास के लिए निरंतर जो है वो प्रयास करती रहेगी। और उनका प्रयास यही है कि गांव में जितना भी परंपरा है, जितना भी हुनर है, उसको जो है वो बढ़ाया बढ़ावा दिया जाए और उसे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो है वो उनके हुनर को पेश किया जाए ताकि लोगों को जो है वो एक अलग पहचान मिले और इन सारी चीजों से उनके जो है वो रोजगार के अवसर भी पैदा हो और वो इंडिपेंडेंट बने और उनको जो है वो अलग पहचान मिले, ताकि वो अपनी इस पहचान के साथ में आगे बढ़ सकें और जो हुनर है उनका उसमें जो है वो आगे सफल हो सके। और इसी सारी चीज़ों के साथ में जो है वो उन्हें लोन दिया जाता है कम ब्याज पे, ताकि वो अपने काम को जो है वो आगे बढ़ा सके और उनके काम में किसी भी तरह का कोई व्यवधान व्यवधान पैदा ना हो। और ये सारी चीज़ें जो है वो बात करते करते कांग्रेस पे कटाक्ष करना नहीं छोड़ते हैं कि सत्तर सालों में कांग्रेस ने जो इन सारी चीज़ों के ऊपर कोई काम नहीं किया। ग्रामीण स्तर पे उन्हें विकास करना चाहिए था, सड़कों का विकास करना चाहिए था, रोजगार के अवसर जो है वो बहुत सारे जो थे वो मुहैया करा सकते थे। और ग्रामीण स्तर पर जो शिल्पकार हैं, जो हस्तकार हैं, उनकी कला को जो है वो कई जो है वो आगे बढ़ावा उन्हें दिया जाना चाहिए, ताकि वो इन सारी चीज़ों के साथ में कामयाब हों और वो खुद लोगों के लिए रोजगार जो है वो मुहैया कराने में सफल रहें। क्योंकि अगर वो विकसित होते हैं, वो कामयाब होते हैं, तो वो कहीं ना कहीं छोटे-छोटे रोजगारों में लोगों को जो है शामिल कर सकते हैं, जिससे लोगों को जो है रोजगार भी मिलेगा और उनका काम भी जो है वो आगे बढ़ेगा। इन सारी चीज़ों के साथ में जो है विश्वकर्मा योजना को जो है पीएम ने काफ़ी सराहा और उसके बारे में जो है हर चीज़ को विस्तार से जो है लोगों को समझाने की और बताने की कोशिश की। आपको कैसा लगता है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ये विजन? क्या उनका विजन जो है वो लोगों के विकास के लिए, देश के विकास के लिए ज़रूरी है? क्या इस तरह की योजनाएं जो है वो आगे बढ़ने में लोगों को जो है वो बढ़ावा देती है? आपको अगर हमारा video पसंद आया हो तो आप इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। हम आपके लिए इसी तरह के video लेके आते रहेंगे।